तो सर आज पहले मैं उसी की बात कर लेता हूं, कॉस्ट अकाउंट की। आपके सेमेस्टर चार के अंदर ये सब्जेक्ट है कॉस्ट अकाउंट, और कॉस्ट अकाउंट के अंदर आपके कितने यूनिट है, किस यूनिट से क्या क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, कैसे जाएंगे, वो चीजें हम एक बार देखते जाते हैं, ठीक है। अब इसके अंदर सर दोनों दो तरीके के यहाँ पे स्टूडेंट हो सकते हैं, मैं क्लियर कर दूं। एक bcom प्रोग्राम, एक bcom ऑनर्स, एक एनईपी, एक सीबीसीएस। सबसे पहले हम बताएं तो एक पुराने सिलेबस वाले बच्चे हो सकते हैं, एक नए सिलेबस वाले बच्चे हो सकते हैं, एक bcom प्रोग्राम के हो सकते हैं, ऑनर्स। तो मैं ये जो बना रहा हूं वो सबके लिए है, ऐसा नहीं कि किसी के लिए एक्स्ट्रा है किसी के लिए कम है, कॉमन है सबके लिए। हम यूनिट नंबर टू की, यूनिट नंबर वन की बात करें और कितना समय लगेगा और क्या-क्या मैंने करवा दिया और किस हिसाब से आपको पढ़ना है। सबसे पहले मैं बात करूं अगर आपके पास समय की, तो आपके पास मात्र 30 से 35 दिन बचे हैं, सिर्फ थर्टी टू थर्टी फाइव डेज बचे हैं, इससे ज्यादा दिन नहीं है आपके पास। अगर आप ध्यान से सोचो, सारी चीजें कैलकुलेशन करो, क्योंकि आ, आपका एग्जाम जो भी है मई में है, मई मान रहा हूं कि मैं 20 के बाद स्टार्ट है, तो आपके पास 30 से 35 ही दिन बचे हैं। आप अगर पूरा का पूरा चीजें को कैलकुलेट कर लेते हो। अब बहुत सारे बच्चों का ऐसा रहता है यार 30 से 35 दिन में होगा नहीं होगा, कैसे होगा नहीं होगा, तो वो मैं सारा एक बार पूरा का पूरा स्ट्रक्चर बता देता हूं जिससे कि आपको और इजी हो जाए और कैसे कैसे आपको क्लासेस देखनी चाहिए और किस हिसाब से आप करेंगे ताकि आपको बहुत आसानी से कॉन्सेप्ट भी क्लियर होता जाए और सिस्टमेटिक तरीके से चलते जाओ, आपके डाउट्स भी कम हो जाए उस चीज के लिए। पहला चैप्टर इसके अंदर है थ्योरी। आप किताब में देखोगे तो किताब में ये दो पार्ट में बटा, एक ही पार्ट में बटा हुआ है, लेकिन मैं पहला चैप्टर इसको थ्योरी बता रहा हूं जैसे मैंने पढ़ा है। पहला चैप्टर है थ्योरी, और मैं थोड़े से शॉर्ट फॉर्म भी यूज करूंगा, मैं बोल रहा हूं आप लिख लीजिएगा बाद में। दूसरा चैप्टर है दैट इज कॉस्ट शीट। अब काफी बच्चों को मैंने देखे कमेंट के, सर कॉस्ट शीट हमारे कॉलेज के अंदर नए वाला कराया गया है, कॉस्ट शीट के अंदर थोड़े से बदलाव आए हैं, वो कैसे करने नहीं करने, क्या चेंजेस हैं, आपने पुराने वाले कराए, वो वीडियोस भी अपडेट हो रहे हैं, अपडेट हो जाएंगे, कोई चेंजेस नहीं है, बस एक है रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्सपेंस जिसको ऊपर नीचे किया गया और नथिंग एल्स। जो आप पढ़ रहे हो कॉस्ट शीट ये मान के चलो नए वाला है, सिर्फ तीन पॉइंट्स ऐसे होते हैं जिसको आगे पीछे किया गया है, एक रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्सपेंस, एक डब्ल्यू आई पी को थोड़ा सा ऊपर नीचे किया गया है, उसकी भी वीडियो डल जाएंगी आपके पास, ठीक है ना। तो ये कॉस्ट शीट है, पहला यूनिट, इसको करने के बाद हमारा खत्म हो जाता है थ्योरी। ये हम डन कर चुके हैं। नए वाले कॉस्ट शीट की बात करूं तो एक बार रिवीजन भी, भी हम ले लेंगे और जो नई वीडियो है वो इसके अंदर अपडेट कर दूंगा मैं आपका, उससे आपको पता चल जाएगा। यूनिट नंबर टू की बात कर रहे हैं सर। यूनिट नंबर टू के अंदर आपके दो चैप्टर्स हैं सर, कौन कौन सा है? एक है हमारा लेबर और एक है हमारा ओवरहेड।
यूनिट नंबर टू में एक लेबर है, एक ओवरहेड है। सर सारे यूनिट हमारे सेम नंबर के हैं, कोई यूनिट नंबर ज्यादा का नहीं है। अगर आप एनईपी के बच्चे हो तो 19 नंबर का, 18 नंबर का एक यूनिट है, क्योंकि 90 नंबर का पेपर आना है, 18 नंबर का एक यूनिट है। अगर आप सीबीसीएस के हो तो आपका 15 नंबर का एक यूनिट है, ठीक है। पहले मैं सारे चैप्टर्स बता दूं। ये इसमें से हमने लाइव क्लास के अंदर मटेरियल का, एक मिनट मैंने गलत लिख दिया थोड़ा सा सर, ये लेबर ओवरहेड नहीं है, यहाँ पे है मटेरियल, यहाँ पे है मटेरियल, मटेरियल है, ठीक है, ये मटेरियल है। पहले मैं सारे यूनिट लिख दूं, फिर कैसे पढ़ना है वो भी बताऊंगा, कौन सा चैप्टर पहले पिक करना चाहिए वो भी बता दूंगा, सारी चीजों पे हम डिस्कशन करेंगे। Unit number three, unit number three के अंदर बेसिकली चैप्टर कौन सा है सर? एक है ओवरहेड। हालांकि यूनिट नंबर थ्री में सिर्फ एक ही चैप्टर आ जाता है, दैट इज ओवरहेड, और कुछ भी नहीं है, लेकिन मैं इसको दो चैप्टर में तोड़ देता हूं, ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन और एक मैं इसको तोड़ता हूं मशीन आवर रेट। ये हालांकि दो ही चैप्टर होना चाहिए, ज्यादा एक बहुत रेयर कनेक्शन है, बिल्कुल अलग ही एक तरीके से। इसके बाद unit number four, unit number four, unit number four की बात करें तो ये हमारा एक थोड़ा सा अलग यूनिट हो जाता है, जिसके अंदर काफी चैप्टर और मेरे हिसाब से ज्यादा मेहनत इसमें करना पड़ता है और आसान है ये। दैट इज नंबर वन हो जाता है हमारा प्रोसेस, नंबर टू हो जाता है कॉन्ट्रैक्ट, नंबर तीन हो जाता है हमारा सर्विस कॉस्ट, नहीं सर्विस कॉस्ट तो नंबर तीन हो जाता है हमारा जॉब बैच कॉस्टिंग, नंबर चार हो जाता है हमारा सिंगल यूनिट। ये कुछ चैप्टर हो जाते हैं हमारे कॉस्ट के अंदर, ठीक है। अब आपको एक बात ध्यान रखना है, ये इसके अंदर चार चैप्टर भले ही दिख रहे हैं, लेकिन एग्जाम में सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन पूछा जाता है इस दोनों में से। इस दोनों में से अभी तक रेयर शायद दस साल में एक आध बार क्वेश्चन आ गया हो तो आ गया हो, अदरवाइज नहीं आता। तो इस यूनिट में अगर मैं चैप्टर बोलूं तो दो ही चैप्टर है, दैट इज प्रोसेस और कॉन्ट्रैक्ट, और कोई दूसरा चैप्टर है नहीं। इसके बाद यूनिट नंबर अगर मैं इसमें देखूं तो सर्विस कॉस्ट भी शायद इसी में पार्ट है आपका, सर्विस कॉस्ट, सर्विस कॉस्ट भी शायद नए वाले में इसी में डाला हुआ है। मैं यूनिट नंबर फाइव, एक बार किसी बच्चे के पास बुक है दिखाओ, देखो मैं सर्विस कॉस्ट किस यूनिट में डाला है। बस। हम्म, सर्विस कॉस्ट में इसी में भी है, एक रह गया इसमें, जिस दैट इज मैं यहाँ लिख रहा हूँ पांचवा, इंपॉर्टेंट है ये, इसी का पार्ट है। और हालाँकि आपने यूनिट वाइज के चक्कर में नहीं पढ़ना, बेसिकली आपको चैप्टर ये आता है और इसमें से इतने नंबर का क्वेश्चन आता है, उसके हिसाब से लेके चलना है। तो अगर देखा जाए तो इसमें पाँच चैप्टर है। यूनिट नंबर पाँच काफी आसान है, इसके अंदर हमारा एक चैप्टर है दैट इज रिकंसिलेशन, और एक है हमारा जर्नल एंट्री बेस है दैट इज इंटी इंटीजर और नॉन इंटीजर अकाउंट, ठीक है ना। इसके अंदर लास्ट यूनिट में थोड़ा जर्नल एंट्री बेस है, तो वो तो एक क्लास का है। अब सबसे पहले हमें किस चैप्टर को कैसे कनेक्ट करना है, अगर आप ध्यान से देखो ना तो ये कॉस्ट शीट सीधा कनेक्टेड पता है किससे, सिंगल आउटपुट और रिकंसिलेशन से। तो बच्चा जब स्टडी करने बैठता है ना तो वो तो यूनिट वाइज चलेगा, पहले ये करेगा फिर ये करेगा फिर ये करेगा ये करेगा, तो वहाँ पे थोड़ी कमी हो जाती है और मैं कहूँगा कि बहुत अच्छी के तरीके से नहीं हो सकता। समय किसमें कितना लगना है ये भी देखो। दूसरी चीज, पढ़ने का सबसे सिंपल तरीका अगर मैं बताऊँ आपको तो आपको बुक लेना है आपका महेश्वरी मित्तल का, प्लस टेन ईयर लेना है, ये आपका शिवदास का। दोनों चीजें मैंने बता दिया। बहुत सारे बच्चों को बुक नहीं मिल रहा हो, बुक ऑनलाइन अमेज़न वगैरह से ऑर्डर कर सकते हो। अगर आपको टेन ईयर नहीं मिलता, ten year Shivdas dot in से ऑर्डर कर सकते हो या वहाँ कॉन्टैक्ट नंबर है वहाँ से कर सकते हो। काफी बच्चों का ये मानना है कि सर जैसे मैं मान लेता हूँ बुक है सर तीस दिन में तो यही खत्म नहीं होगी तो टेन ईयर क्यों ले। कुछ बच्चे देखेंगे तो टेन ईयर थोड़ी मोटी लगेगी तो सर टेन ईयर करने से काम नहीं चलेगा। तो मैं पहले ही बता दूँ, आप इस बुक और टेन ईयर, टेन ईयर होता किस लिए? टेन ईयर ये होता है कि आपको एग्जाम का पैटर्न पता चलता है, एग्जाम में क्वेश्चंस कैसे पूछे जाते हैं, बस आपको ये पता चलता है।
जिससे आपको ये पता चल जाता है एग्जामिनर किस टाइप का आपसे क्वेश्चन रिक्वायर्ड है, ताकि आप उसी टाइप के क्वेश्चंस और प्रैक्टिस करते हो और आपका एग्जाम अच्छा चला जाता है। सिर्फ टेन ईयर इसलिए होता है, टेन ईयर पूरा कोई सॉल्व नहीं करता, पैटर्न स्टडी होती है उसमें ज्यादा से ज्यादा, उसको प्रैक्टिस के लिए आप करते हो। बुक होता है कि आपको एक सिस्टमेटिक क्या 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 पढ़ना चाहिए, इसके लिए बुक होता है। और दोनों हार्ड कॉपी होना चाहिए, पीडीएफ के चक्कर में पढ़ोगे कोई फायदा नहीं है। आठ सौ, नौ सौ, हजार रुपए खर्च जरूर होंगे, लेकिन ये आपके लिए फायदेमंद रहेगा, इस बात को ध्यान रखिएगा आप। बहुत सारे बच्चे एग्जाम टाइम पास आ गया तो सोचेंगे कंजूसी करेंगे, लेकिन मैं सिंपल सी बात कहूं, जब पेपर नहीं पास होते, जब ई आर आ जाते हैं ना, तो आपसे अगर बोला जाए ना कि आपके ई आर आ गए हैं, मैं इस पेपर को क्लियर करा दूंगा, आप दस हजार रुपए दे दो, आप देने के लिए तैयार हो जाओगे कि ठीक है सर ये पेपर पास हो जाएगा, मैं दूंगा नहीं ना, पास तो हो जाऊंगा ना, रिजल्ट में ई आर तो नहीं आएगा, नहीं आएगा, आप दस हजार लेके आप लेके आ जाओगे, लेकिन अभी आप आठ सौ नौ सौ रुपए खर्चोगे नहीं। तो मैं सिंपल सी बात कहता हूं, ये आपको बुक हार्ड कॉपी लेनी है। पहले किस किस चैप्टर को करना है मैं नंबरिंग भी करूंगा, और सारे यूनिट समान ही नंबर के हैं उन्नीस उन्नीस के, तो पहले कौन कौन सा चैप्टर और कितना समय लेना है वो चीजें ध्यान रखना। सबसे पहले नंबर पे आपको यही करना पड़ेगा cost sheet, that is a basic of the costing, कि इसके अंदर ओवरहेड क्या होता है, इसमें फैक्ट्री कॉस्ट क्या होता है, इसमें डब्ल्यू I P क्या होता है, सारे बेसिक बेसिक कंसेप्ट पता चलते हैं। इसके बाद नंबर दो पे आपको रिकंसिलेशन कर लेना चाहिए। नंबर दो पे क्या करना चाहिए, रिकंसिलेशन। जिसका अकाउंट स्ट्रांग नहीं है वो नंबर दो पे रिकंसिलेशन ना करे, जिसका अकाउंट स्ट्रांग है वो नंबर दो पे रिकंसिलेशन करे। सर समय कितना लगेगा, इसमें आपको दो दिन लगाना है और सर इसके अंदर आपको तीन दिन लगाना है, तो पांच दिन में ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। सर पेपर में कितने नंबर का आएगा वो और ये मिक्स करके एक क्वेश्चन बनाया जाएगा। आप देख रहे हो एक वहां यूनिट से उठा रहा है और एक यहाँ यूनिट से उठा रहा है, इनको मिक्सिंग करके एक क्वेश्चन बनाया जाता है। ज्यादा से ज्यादा यही प्रोबेबिलिटी बनती है। बहुत आसान पेपर रहा तो ये भी आ जाएगा और ये भी आ जाएगा, नहीं तो मिक्स करके क्वेश्चन बनेगा। जैसे ही ये आप कंप्लीट कर लें कॉस्ट शीट, या फिर आप नंबर तीन पे या मैं दो पे अगर इस चैप्टर को भी हटा देता हूं, चलो आपके लिए और थोड़ा आसान कर देता हूं बच्चे क्योंकि पूछते हैं। नंबर दो पे आपको ये करना है, यानी कॉस्ट शीट है, इसी के एडवांस वर्जन ये है सिंगल आउटपुट, और फिर जाके आपको रिकंसिलेशन करना है नंबर तीन पे ये। सर समय कितना कितना लगेगा इसके अंदर, समय का अगर मैं बताऊं तो यहां पे आपके नंबर वन पे कर रहे हो दो दिन यहां लगने हैं।
एक दिन मुश्किल से मान लो यहाँ लगने हैं और दो दिन या तीन दिन यहाँ, दो दिन यहाँ मान लो, अगर आप बहुत स्पीडली, क्योंकि देखो अब तो पढ़ना है, ऐसा तो नहीं है कि छोड़ देंगे भाई बाद में कर लेंगे हो जाएगा, कोई बात नहीं है। अब पढ़ना है तो आपको कम समय में खत्म करना होगा। तो देखो तीन और दो पांच दिन चले गए, आपके पास तीस दिन ही है। सर इसके बाद कौन सा चैप्टर पिक करें जिसके अंदर हमें ज्यादा प्रॉब्लम भी ना आए और आराम से हो भी जाए? तो सर इसके बाद आप मटेरियल पिक कर सकते हो। नंबर एक दो तीन के बाद नंबर चार पे मटेरियल। सर ये भी किसी से कनेक्टेड है कि ये इनमें से किसी से भी कहीं कहीं तक दूर दूर तक लेना देना नहीं है, ये किसी से कनेक्टेड नहीं है। हाँ, बच्चा कॉस्ट शीट के बाद जिसकी अकाउंट्स कमजोर है वो कॉस्ट शीट के बाद सीधा मटेरियल कर ले, वो बाकी के दो चैप्टर ना करे। इस चैप्टर के अंदर और इस चैप्टर के अंदर लॉजिक है, आपको लॉजिक के हिसाब से देखना पड़ेगा। इस चैप्टर में और इस चैप्टर में लॉजिक नहीं है, फॉर्मूला है और बहुत सिंपल है। तो जिस बच्चे की अकाउंट स्ट्रांग है वो ये करे, फिर ये करे और फिर ये करे, पूरा अच्छे से खत्म हो जाएगा। जिसका अकाउंट थोड़ा वीक है वो ये करे और फिर डायरेक्ट ये कर ले, उसको बाद में करेंगे, लास्ट सेक्शन में लेंगे उसको हम। इसके बाद सर इसमें कितना टाइम लगाओगे सर? इसके अंदर आपको लग जाएंगे करीब तीन से चार दिन, तीन से चार दिन मान के चलो, तीन दिन तो मिनिमम लगेंगे ही लग। इसके बाद कौन सा चैप्टर करना है सर आपको? इसके बाद अगर मैं चैप्टर की बात करूं तो इसके बाद आपको उठाना है सर दैट इज कॉन्ट्रैक्ट, ये उठाना है नंबर पांच पे। नंबर छह पे आप उठा लो ये, नंबर सात पे जॉब बैच कॉस्टिंग तो बाद में देखेंगे, नंबर छह पे ये उठाना है। कॉन्ट्रैक्ट और प्रोसेस लगभग लगभग मतलब दोनों आसान ही चैप्टर है, मुश्किल नहीं है। नंबर आठ पे आपको क्या करना चाहिए सर? नंबर आठ पे ये उठाओ, छह के बाद सात होगा ना, नंबर सात पे ये और नंबर आठ पे ये, ये सीक्वेंस रहेगा। ये दोनों चैप्टर एकदम सेम, एग्जैक्टली सेम है, बस हेडिंग भी सेम, आ, मतलब कैलकुलेशन का पार्ट भी लगभग लगभग सेम होता है, बस थोड़ा बहुत चेंजेस आता है। यहाँ मशीन के आवर की बात करते हैं, यहाँ बस चलता है उसके ऊपर कितना पर आवर खर्चा आ गया वो निकालते हैं, यहाँ पे मशीन कितने घंटे चलेगा उसका खर्चा निकालते हैं, ये फर्क आ जाता है। जैसे ही आठ नंबर ये खत्म करते हो आपको नौ नंबर पे आ जाना चाहिए सर। अब इसके अंदर आपका जो रहता है नौ नंबर पे आपको लेबर करना चाहिए। सबसे लास्ट में आपको ओवरहेड करना चाहिए दस नंबर पे, हालांकि ओवरहेड इसका मुश्किल नहीं है, ये भी आसान है, ये हो जाएगा दस नंबर पे। और जो कुछ बच गया लास्ट में आपको ये निपटाना है ग्यारह नंबर। सर पेपर में प्रैक्टिकल ज्यादा आएगा या थ्योरेटिकल आएगा? तो मैं बता दूं अगर आपका पेपर तो कम से कम जितने नंबर का भी पेपर है चालीस परसेंट आपका थ्योरी आएगा।
और 60 परसेंट आपका प्रैक्टिकल आएगा। 40 परसेंट थ्योरी आने के पूरे चांसेस है इस बार। और 60 परसेंट किसमें से सर थ्योरी आएगा ये कोई नहीं जान सकता। आपका पहले चैप्टर में से भी थ्योरी आता है सर, लेबर में से भी थ्योरी आएगा सर, मटेरियल में से भी थ्योरी आएगा। मैं इस थ्योरी के इंपॉर्टेंट वीडियोस भी डाल दूँगा। ओवरहेड में से भी सर थ्योरी आता है सर, जॉब बैच कॉस्टिंग में से थ्योरी आ जाता है। तो ये सारे के सारे थ्योरी हैं, कुछ मैंने बना रखे हैं थ्योरी, उस थ्योरी के मैं पूरी की पूरी पीडीएफ डाल दूँगा। अब सर टाइम कितना लगना है सबके अंदर करने में, अगर मैं टाइम को देखूं ना करके तो तीन दिन इसमें लगना है, मशीन आवर रेट में आपको दो दिन लग जाना है, ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन में कम से कम दो से तीन दिन लग जाना है, इसके अंदर बड़ा चैप्टर है, इसके अंदर मिनिमम दो दिन लगने हैं इसके अंदर सर। और इसके बाद कहाँ गया सर, इसके अंदर आप आराम से तीन से चार दिन ले जाओगे, तीन से चार दिन, बड़ा चैप्टर है थोड़ा, इसके अंदर तीन ले, दिन ले जाओगे। तो अगर आप डेज को काउंट करते हो तो दो तीन पाँच, और इसके अंदर भी दो दिन लगेगा, सात दो नौ और तीन बारह, बारह और दो आपका तेरह, तेरह एक चौदह, चौदह और दो आपका चौदह और दो कितने हो गए सोलह, और इसके अंदर भी दो दिन लग जाएगा, सोलह दो अठारह, तीन बीस, अठारह और तीन इक्कीस, इक्कीस और आप चार दिन मान लो पच्चीस, और भी थ्योरी जब पढ़ोगे इसके अंदर तो मान लो सत्ताईस अट्ठाईस दिन और आपके तीस दिन है। यानी मेरा कहने का मतलब है सर आप तीस दिन, और दिन का मतलब ये मत समझना पूरे दिन कॉस्ट ही लेके बैठे हो साहब, आपके पास इंटरनेशनल बिजनेस भी है, आपके पास बिजनेस स्टेट्स भी है बच्चों के पास, आपके पास अदर सब्जेक्ट्स भी है, तो इसको कम से कम दिन में तीन घंटे देने पड़ेंगे आपको, तीन घंटे और तीस दिन, तब जाके आपका ये कंप्लीट होगा। आपके लिए क्या कर रहा हूं मैं, सारे के सारे मैंने कौन कौन से चैप्टर करा दिया सर, ये हो गया सर, मटेरियल हो गया सर, प्रोसेस हो गया लगभग, कॉन्ट्रैक्ट हो गया सर, रिकंसिलेशन हो गया सर। आ, इसके बाद जो चैप्टर रहता है सर्विस, मेरा मेनली मेरे तरफ से क्या क्या पेंडिंग रहता है लाइव क्लास में, मैं वो बता दूं, क्योंकि बच्चे सोचेंगे सर लाइव क्लास में क्या रह गया ये पता चल जाए ना तो थोड़ा सा हमारे लिए ईजी भी हो जाएगा और फिर हम उसके हिसाब से कर लेंगे। तो मैं एक लाइव क्लास में ये कराऊँगा, एक ये जो रह रहा है, एक ओवरहेड, वैसे हालाँकि मैंने रिकॉर्ड भी कर रखा है, बहुत अच्छे से रिकॉर्ड करा हुआ है, लेकिन फिर भी मैं लाइव में कराऊँगा। पहले मैं रिकॉर्ड डाल दूँगा, जिसको देखना है देख लेगा, नहीं देखा उसमें तो लाइव में भी देख लेगा, ठीक है। इसके बाद एक ये कराऊँगा। तो देखा जाए तो एक दो तीन चार चैप्टर पड़े हैं सर। किसमें कितना समय लोगे आप? इसके अंदर जब लाइव कराते हैं तो टाइम ज्यादा लगेगा, रिकॉर्डेड तो एक घंटे में आप चार घंटे निपटा दोगे, और मैं एक दिन में चार घंटे पढ़ाऊँगा तो आप पढ़ोगे नहीं वैसे भी। तो इसके अंदर चार दिन लगेंगे, इसके अंदर फिर मैं दो से तीन दिन मान लो, चार तीन सात दिन, इसके अंदर दो दिन मान लो, सात तीन दस, मतलब ओवरऑल मान के चलो अगर मैं पूरा का पूरा सिलेबस खत्म करूँ तो मुझे पंद्रह यानी आपका अप्रैल चल रहा है तो मान के चलो 28 से 30 अप्रैल तक आपका सिलेबस खत्म हो जाएगा। हम पीछे नहीं चल रहे सिलेबस में बिल्कुल भी, 28 से 30 अप्रैल। अब बस मुझे आपको ये सारी बातें बताई हैं। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं यूट्यूब पे पढ़ रहे हैं हमसे और फिर पूछते हैं सर कि सिलेबस कैसे खत्म हो जाए, किस तरीके से हो जाए। तो मैं बहुत सिंपल सी बात कहना चाहता हूँ कि सिलेबस तीस दिन में आप यूट्यूब से भी पढ़ के कर लोगे, लेकिन बशर्ते कंडीशन ये है ना कि सारी चीजें आपको सिस्टमेटिक मिलनी जरूरी है, सारी चीजें आपको प्रॉपर तरीके से गाइडेंस मिलनी जरूरी है, जो कि मैं आपके फोल्डर के अंदर मैंने बोला है। आ, कल से वीडियो अपडेट्स होनी चालू हो जाएंगी। कॉन्ट्रैक्ट एग्जाम कब से? एग्जाम आपका 25 से मान के चलो 28, किसी का 26 से, किसी का 28 से, हर सेमेस्टर का अलग अलग टाइम पे एग्जाम है। सर du की स्टडी मैट, du की स्टडी मैट्स में अगर आप देखोगे तो इतना ज्यादा कुछ नहीं लिखा हुआ है, आप उसको ज्यादा फॉलो नहीं कर सकते sol वालों को, बुक को। अब बच्चों ने बता भी दिया, देखो 21 मई 20 मई। तो मैं बड़ी सिंपल सी बात कह रहा हूं, समय अगर मैं अपने सिलेबस खत्म करने की बात करूं तो मैं बहुत समय है, और आपके पढ़ने की मैं बात करूं आपके पास कुछ समय नहीं है। तीन घंटे निकालने पड़ेंगे, आपको बुक भी खरीदना पड़ेगा, आपको नोट्स भी बनाने पड़ेंगे, आपको रिवीजन का भी करना पड़ेगा, थ्योरी भी करना पड़ेगा, सारा करना पड़ेगा। और ये तभी पॉसिबल है अगर आप सेल्फ पढ़ते हो तो उसके अंदर आपको यही नहीं पता होगा सर कि इसको स्टार्ट कैसे करें, काफी सारी दिक्कतें आएंगी सेल्फ में। अगर आप रेगुलर और अच्छे तरीके से पढ़ते हो तो उसमें कोई दिक्कत आने वाली नहीं है, बहुत सीधी सी बात है। फाइनल डेट शीट आपकी मान के चलो इसी महीने के एंड तक या अगले महीने के फर्स्ट वीक में आपका आ जाएगा। आप मान के चलो जो टेंटेटिव है वही फाइनल रहने वाला है, इसमें कोई बदलाव नहीं है। मैं आप सभी के लिए क्या करने जा रहा हूं, मैं आप सभी बच्चों के लिए एक बहुत सिंपल सा काम करने जा रहा हूं, जो कि मैं दिखा भी देता हूं कि क्या करने वाला हूं और किस तरीके से रहेगा। बाकी मैं इसके ऊपर एक ब्रीफ पॉइंट्स लेके आऊंगा। बना दिया है, ऑल्दो सारी चीजें बन चुकी है, लेकिन उसके अंदर मैं जिस हिसाब से आपको सारी चीजें एक समरी, जैसे कि कोई बच्चा मान लो कोई फ्रेंड वगैरह है या कोई भी है जिसने अभी तक पढ़ाई नहीं स्टार्ट की, और या फिर जिसने कोर्स भी ले लिया था और अभी तक नहीं पढ़ा, वो वेट कर रहा था कि भाई पढ़ लेंगे। खुल जाओ भाई, अब एक साथ पांच छह तो नहीं खुल जाएगा, वही होगा, पांच छह खुल रहे हैं देखो।
ये प्रॉपर पीडीएफ फॉर्मेट में ऑल्दो डाल दिया है कुछ फोल्डर में, कुछ फोल्डर में और ज्यादा मैं इसको सिस्टमेटिक करने की कोशिश करूंगा। क्या है सर, जैसे कि आपको इधर नहीं दिखेगा शायद, मैं इसको इधर कैसे ले जाऊं, इधर कैसे ले जाऊं, चलो यहां तक कोने में ना दिखे। कॉस्ट शीट क्लास नंबर वन में कॉस्ट शीट का कॉन्सेप्ट कराया और प्लस क्वेश्चन नंबर वन कराया, जो कि था हमारा सिंपल क्वेश्चन। और इसके अंदर मैंने पीडीएफ डाला या बुक डाला, बुक में क्वेश्चन नंबर वन मिलेगा, स्टार लगा रखा है, ये करना जरूरी है। और इसमें मैंने पूरे तिरासी मिनट आपके खर्चे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर वन में थोड़ी गलती रह गई थी, उसमें करेक्शन किया तो वो भी लिख दिया एक मिनट में, वो करेक्शन करके अगली वीडियो में पार्ट ए पार्ट बी करके कराया, हो गया। सर क्लास टू के अंदर क्वेश्चन टू कराया, सिंपल क्वेश्चन था, स्टार लगा हुआ है। सिंपल का मतलब इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आ रहे होंगे तो स्टार लगा दिया। अब क्लास थ्री में आपका था question number three, find closing stock, इसके ऊपर स्टार नहीं लगा जिस क्वेश्चन, अभी मैं इसको और भी आ, मतलब प्रिसाइज करूंगा और भी कस्टमाइज करने वाला हूं। तो ये क्वेश्चन आप प्रैक्टिस कर लीजिए, अगर ये स्किप भी हो जाता है आपसे मान लीजिए तो फिर कोई इतना फर्क नहीं पड़ेगा। यानी जितने क्वेश्चंस के मैंने अंदर स्टार लगा रखे हैं वो तो आपको पढ़ने ही पढ़ने हैं, जिसके अंदर अगर स्टार नहीं लगाया है जिस क्वेश्चन में तो उसको आप छोड़ भी दो तो कोई फर्क नहीं पड़ता। हर एक चैप्टर कितने घंटे का है ये सारी चीजें बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से आपको हर एक चैप्टर का मिल जाएगा। जो चैप्टर मैंने लाइव में ले लिया है वो तो मिलेगा ही मिलेगा, जो लाइव में नहीं लिया उसका भी मैं इसी तरीके से टाइम टेबल पूरा बना के आपको दे दूंगा, जिससे कि किसी बच्चे को कोई दिक्कत ना हो। इससे फायदा क्या होगा सर, आप कम समय में ज्यादा आउटपुट निकाल पाओगे। सेल्फ स्टडी वाला बच्चा ये नहीं समझ पाएगा क्योंकि ये टॉपिक्स हैं और कॉस्ट देखो एफएम में आपने पढ़ा, एफएम में बहुत बच्चों के अच्छे रिव्यू भी थे कि भाई अच्छे नंबर आ रहे हैं सर, बहुत अच्छा गया। लेकिन एफएम का से ज़्यादा टफ पेपर इसका आएगा और एफएम से ज़्यादा लेंदी सिलेबस भी इसका है, वो मैं पहले क्लियर कर दूं। अगर आप अभी तक नहीं पढ़ रहे हो तो फाइनली आपको दिक्कत होने वाली है। तो जो आपके फ्रेंड्स वगैरह कोई नहीं पढ़ रहा, जिसने कोर्स ले लिया नहीं पढ़ रहा, जिसने भी पढ़ना स्टार्ट नहीं किया, तो मैं बाकी ये स्टडी प्लान जो है मैं यूट्यूब पे भी डाल दूंगा, जिसको यूट्यूब पे लाइव क्लास में जो बच्चे नहीं देख पाए, कुछ बच्चे यूट्यूब से देख लेते हैं, कोर्स कंटेंट में भी डाल दूंगा। अगर किसी बच्चे को कोर्स वगैरह अगर एनरोल भी करना है, कुछ भी करना है, तो वो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वो जाके उस हिसाब से सिस्टमेटिक। यहाँ पे कुछ बच्चों का मानना होता है कि यूट्यूब पे आपके फ्रेंड्स वगैरह पूछते हैं सर कि सर क्या कैसे पढ़ाएंगे, नहीं पढ़ाएंगे, बस एक सिस्टमेटिक चीजें मिलेंगी। जो क्लासेस हो गई वो सारी की सारी आपको रिकॉर्डेड मिल जाएगी विद आपको क्वेश्चन मार्क के साथ, कौन से इंपॉर्टेंट है कौन से इंपॉर्टेंट नहीं है, और जो लाइव है वो लाइव में तो रहेगा ही रहेगा, सारे के सारे थ्योरी पहले ही मिल जाएंगे, जिससे आप सिस्टमेटिक कर पाओगे। और जो बच्चे अभी नहीं पढ़ना स्टार्ट किए, क्योंकि अगर मैं लाइव की बात करूं, अगर मान लेते हैं इतने सारे स्टूडेंट हैं लाइव में, उसका पॉइंट वन परसेंट बच्चा भी नहीं आता लेने के लिए, पॉइंट वन की बात कर रहा हूँ मैं। अगर पॉइंट वन भी लेने के लिए नहीं आ रहा तो वो बाद में पढ़ रहा होगा। तो उनके लिए भी बोल रहा हूँ कि भाई आप लोगों ने कोर्स ले लिया तो कोर्स लेने से कुछ नहीं होगा, यू हैव टू रीड, आपको पढ़ना पड़ेगा। अगर आपने नहीं स्टडी स्टार्ट किया तो फिर कुछ नहीं होगा, वो कोर्स रखा रह जाएगा और लास्ट में two x, three x, four x ढूंढते रह जाओगे वीडियो को भगाने के लिए और कुछ नहीं होगा। रेगुलर क्लास नहीं, मैं कल से आपके वीडियो सारे सिस्टमेटिक एकदम अपडेट हो जाएँगे। मुझे रेगुलर क्लास की आपकी क्लास लेने की कोई नीड ही नहीं है, बस मैं आपकी क्लास को शिफ्ट कर दूँगा एमडब्ल्यूएफ ले जाके। रेगुलर क्लास की नीड नहीं है क्योंकि सिलेबस इतना पीछे नहीं चल रहा। हाँ, बस आपको गाइडेंस की बहुत जरूरत है। कई बार ऐसा होता है लाइफ के अंदर कि हमने कर सब कुछ लिया है लेकिन हमारे नंबर अच्छे नहीं आए, उसके अंदर गाइडेंस। हाँ, रेगुलर मैं गाइडेंस जरूर आपको बताता रहूँगा कि इस तरीके से पढ़ना है। आपका कुछ बच्चों का कहना है कि सर कब पढ़ें, सुबह शाम दिन दोपहर रात, जब आपका आउटपुट अच्छा निकलता है तब पढ़िए। ऐसा कोई थ्योरी नहीं है कि हम सुबह पढ़ेंगे तो हम बहुत सक्सेस हो जाएँगे, रात को पढ़ेंगे तो हम सक्सेस नहीं होंगे। आपको खुद को इवेल्युएट करना है कि भैया अगर आपका दिन में अच्छा आउटपुट निकलता है दिन में पढ़िए, शाम को निकलता है शाम को पढ़िए, रात को। लेकिन हाँ, उन सभी बच्चों को कहना चाहूंगा जो जॉब कर रहे हैं, एक महीने के लिए आपको थोड़ा सा जॉब को नॉर्मलाइज करना पड़ेगा और स्टडी पे फोकस करना ही करना पड़ेगा, नहीं तो फिर दिक्कत हो जाएँगे। सात सब्जेक्ट हैं आपके और एक दो सब्जेक्ट ऐसे नहीं है, सात सब्जेक्ट हैं। और कॉस्टिंग एक तरीके से देखा जाए तो सबसे जो टफ सब्जेक्ट है पूरे उसमें, मान लो पूरे उसमें अगर मैं बात इनकम टैक्स को हटा देते हैं तो कॉर्पोरेट अकाउंट है जो पढ़ ही लिया आपने। कॉर्पोरेट के बाद दूसरा नंबर कॉस्ट का आता है टफनेस में। अकाउंट्स, कोर अकाउंट्स की बात करूँ, फिर जब आप पांचवें में जाओगे तो आपके पास इनकम टैक्स आएगा जो सबसे बड़ा आपके लिए मतलब टेंशन नहीं, इंटरेस्टिंग, बहुत मजेदार सब्जेक्ट है, लेकिन पढ़ो तो कॉस्टिंग भी आप सीरियसली लेके पढ़ो। आप बुक नहीं लेते, आप टेन ईयर नहीं खरीदते और फिर बोलते हो सर इंपॉर्टेंट बता दो, हम वैसे ही कर लेंगे, हम क्वेश्चन देख के कर लेंगे, उससे फायदा नहीं है। एक सबसे बड़ी चीज है, देखो मैं खुद पढ़ा भी रहा हूं ऑनलाइन, लेकिन मैं बोल रहा हूं कि हम ऑनलाइन से तो जुड़ गए, लेकिन ऑनलाइन में क्या-क्या सावधानी रखनी चाहिए उसको हटा दिया हमने। हमने देखा कि चलो सर हमें टाइम बच रहा है, कोचिंग नहीं जाना पड़ रहा है, हम जॉब भी कर रहे हैं, हम पढ़ भी रहे हैं, बेनिफिट देख लिया आपने, लेकिन इसमें कुछ नुकसान भी हैं, उस नुकसान को आप अवॉइड कर रहे हो। सबसे पहला नुकसान है आप बुक नहीं खरीदते, दूसरा नुकसान आपके ऊपर कोई डंडा नहीं चलाने वाला, तीसरा नुकसान आप रजिस्टर मेंटेन करो नहीं करो कोई पूछने वाला नहीं है, कुछ करने वाला नहीं। तो ये सारे आपके ड्रॉबैक्स हैं। आप ऑनलाइन क्लास आपके लिए बहुत अच्छा बन सकता है, बहुत बेनिफिशियल बन सकता है, बशर्ते आपको बुक लेना है, आपको टेन ईयर लेना है, आपको डेली क्लासेस देखनी है, आपको होमवर्क मेंटेन करना है, तो इससे अच्छा कुछ है ही नहीं। सिंपल सी बात है।